नमस्कार। भारत और इंग्लैंड का मुकाबला रोमांचक रहा, लेकिन इस मुकाबले में भारतीय टीम 31 रनों से हार गई। लेकिन भारत की हार का असर point table पर देखने को मिल रहा है। इस जीत के साथ भारत के रैंकिंग में कोई असर नहीं पड़ा। भारत आज भी दूसरे नंबर पर है, लेकिन चौथे नंबर की टीम जो पाकिस्तान हुआ करती थी, वहां अब पहुंच गई है इंग्लैंड की टीम। क्या असर हुआ है इस पर बात करेंगे, मेरे सहयोगी अभिषेक त्यागी मेरे साथ मौजूद है।
देखिए बिल्कुल अनुपम बताएं तो पहले पाकिस्तान इस मैच मुकाबले से पहले पाकिस्तान नंबर चार पर थी। इंग्लैंड के ऐसा लग रहा था कि शायद सेमीफाइनल की जो रेस है उसमें इंग्लैंड बाहर हो जाएगी, लेकिन इंग्लैंड ने शानदार परफॉर्मेंस किया, बल्लेबाजी अच्छी की, फिर बाद में गेंदबाजी अच्छी की। अब इंग्लैंड के दो पॉइंट्स के साथ दस पॉइंट हो गए हैं, पाकिस्तान नंबर चार की जगह नंबर पाँच पर आ गया है। तो अभी दोनों ही देशों को एक एक मैच और खेलना है। इंग्लैंड को जहां न्यूजीलैंड के साथ खेलना है तो पाकिस्तान को बांग्लादेश के साथ खेलना है। बांग्लादेश भी शानदार फॉर्म में चल रहा चल रही है, जिस तरह से वो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों कर रहे हैं। तो पाकिस्तान को बांग्लादेश को हराना उतना आसान नहीं होगा जितना समझा जा रहा है। हो सकता है अगर पाकिस्तान बांग्लादेश से हार जाता है तो फिर पाकिस्तान के लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है और इंग्लैंड नंबर चौथी टीम होगी जो विश्व कप के सेमीफाइनल में जगह बनाएगी। तो इस लिहाज से कह सकते हैं कि अब दोनों, क्योंकि न्यूजीलैंड से इंग्लैंड को खेलना है, अगर न्यूजीलैंड से इंग्लैंड हार जाता है और पाकिस्तान भी हार जाता है तो चौथा देश फिर भी इंग्लैंड ही होगा जो सेमीफाइनल में पहुंचेगा।
जी हाँ, तो इसके अलावा और भी आप दो चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं। भारत सेमीफाइनल में कैसे पहुंचेगा?
हम्म।
भारत के पास इस वक्त दो मैचेस और बचे हैं बांग्लादेश और श्रीलंका के खिलाफ।
दो मैच बचे हैं, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
इनमें से एक भी मैच अगर भारत जीत जाता है तो वो सेमीफाइनल में जगह अपनी पक्की कर लेगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन अब यहां से पाकिस्तान के लिए सारे रास्ते बंद से हो गए। बांग्लादेश के सामने बहुत मुश्किल है क्योंकि उसके सिर्फ सात पॉइंट्स हैं और अभी उसे दो मुकाबले खेलने हैं।
हम्म। हम्म।
अगर बांग्लादेश की टीम दोनों मुकाबला जीत जाती है तो भी 11 पॉइंट्स होंगे और वैसे भी माइनस रन रेट होने की वजह से बांग्लादेश की टीम के लिए रास्ते अब तकरीबन खत्म से हो गए हैं।
तो भी ग्यारह पॉइंट होंगे। हम्म।
दोनों मैचेस अगर वो जीत भी जाती है तो
नहीं, अगर बांग्लादेश दोनों मैचेस जीत जाते हैं तो सात और चार ग्यारह पॉइंट हो जाएंगे बांग्लादेश के, लेकिन वो तब पहुंच सकते हैं अगर इंग्लैंड न्यूजीलैंड से हार जाता है अपना आखिरी मैच, तो बांग्लादेश 11 पॉइंट के साथ चौथे नंबर वाली टीम हो जाएगी। लेकिन उसके लिए बांग्लादेश को पाकिस्तान को हराना होगा और पाकिस्तान हर हालत में जीतने की कोशिश करेगा, भारत को भी हराना होगा और हर हालत में पाकिस्तान जीतना चाहेगा क्योंकि उसको भी नंबर चार की रेस में बना रहना है।
और और भारत को भी हराना होगा। हम्म।
तो इस लिहाज से बांग्लादेश के लिए सबसे बड़ी मुसीबत है। वैसे दो मैच अभी बांग्लादेश के बचे हुए हैं, लेकिन दोनों ही सबसे टफ टीमों से हैं, पाकिस्तान से और भारत से। तो इस लिहाज से अगर बांग्लादेश कुछ करिश्मा कर देता है, ऐसा कुछ हो जाता है, तो फिर बांग्लादेश 11 पॉइंट्स का चौथे नंबर की टीम बन जाएगी। तो ये भी नहीं भूलना होगा क्योंकि बांग्लादेश ऐसा कर भी सकता है।
तो अब सबकी निगाहें सेमीफाइनल पर। सेमीफाइनल में वो चार टीमें कौन सी होंगी जो अपनी जगह पक्की करेंगी? ऑस्ट्रेलिया की जगह तकरीबन पक्की हो गई है। अब बाकी की जो तीन टीमें हैं उन्हें अपनी जगह मुफीद करनी है, पक्की करनी है। लेकिन अब लड़ाई इस बात पर है कि दूसरे, तीसरे और चौथे नंबर पर कौन होगा। cricket से जुड़ी हर अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए। फिलहाल नमस्कार।
दे दो।